गाइस नमस्ते, प्रणाम, राम राम। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। सो, चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं हम।
सो, आज की रेसिपी में हम बनाने वाले हैं सहजन। इसको ड्रमस्टिक भी बोलते हैं, सहजन भी बोलते हैं, कुछ लोग ड्रमस्टिक बोलते हैं, कुछ लोग सहजन बोलते हैं, आप लोग जो भी इसको बोलते हो। आज हम बनाने वाले हैं ड्रमस्टिक की सब्जी। हमने ले लिया है आधा किलो ड्रमस्टिक ले लिया था हमने सहजन, और उसके साथ ही हमने ले लिया है ये तीन बड़े साइज़ का आलू था, इसको हमने छील करके क्यूब्स में मीडियम साइज़ में मैंने कट कर लिया है। इसको अच्छे से दो पानी इसको धो लिया था। और सहजन को मैंने आधा किलो लिया है, उसको साइड में रख देते हैं। हम आपको दिखा देते हैं हमने मसाले के लिए क्या लिया है। तो तीन पेट जैसा लहसुन था और उसको मैंने हरा लहसुन है तो पत्ता और जड़ दोनों लिया है, और एक मीडियम साइज़ का प्याज है, इसको भी ले लिया था मैंने सूखा। और यह हरा प्याज है, ये भी मैंने थोड़ा सा ले लिया था जड़ के साथ। और चार से पाँच मैंने हरी मिर्च ले ली है और दो बंच जैसा धनिया ले लिया है और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, ये आ, बिल्कुल लाल वाले टमाटर हैं, ये थोड़े खट्टे वाले होते हैं, अगर खट्टे वाले नहीं हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा ले लीजिएगा। और दो चम्मच बड़ा चम्मच भर के हमने ये काली और पीली दोनों मिक्स करके सरसों लिया है। और सरसों को अलग से हम आ, क्या करेंगे, पीस लेंगे और जो मसाले हैं उनका अलग से एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। और जब तक वो हम पेस्ट बना के रख लिए हैं, और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो ड्रमस्टिक हमारा सहजन है उसको हम काट लेते हैं। ये एकदम मुलायम वाला सहजन है, इसमें रेसे नहीं है ना, तो इसको हमको सिर्फ ऐसे ही चाकू से कट कर लेना है। अभी ये बहुत ही मुलायम वाले आ रहे हैं सहजन, तो इसको ऐसे ही बनाइएगा, बहुत ही बढ़िया इसकी सब्जी बनती है, बहुत ही टेस्टी वाली। सो देखिए लास्ट में किसी किसी में अगर जो टाइट होंगे उसमें कुछ इस तरह का रेसा निकलता है, जैसे कि सेम ने निकलता है, तो इसको हम निकाल देंगे। बाकी हमारे जो सारे ड्रमस्टिक थे वो बिल्कुल मुलायम वाले थे, तो हमने क्या किया है, चाकू की मदद से चाहे आप वन बाई वन करके कट कर लीजिए तीन इंच के टुकड़े में, या फिर आप ऐसे रख करके चॉपिंग बोर्ड पे आप इकट्ठा भी इसको कट कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरह से, लगभग एक ही साइज़ का, थोड़ा बहुत छोटा बड़ा होगा तो चलेगा, नहीं तो आप इसको साइज़ जो है इतनी बड़ी रखेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि इसको बनाने का प्रोसेस कुछ ऐसा ही है, इसको ऐसे ही कट करते हैं, इसकी कटिंग ऐसी होती है। सो हमने इसको कट करके इसको धो लिया है और हमने कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच तेल लिया है, उसमें हमने जो आलू था हमारा इसको हम डाल देंगे और इसको अच्छे से लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक हमको इन आलूओं को भूनना है। जब तक ये लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती हैं, एकदम हाई फ्लेम पे इनको भूनना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता, दो से ढाई मिनट लगता है इनको हाई फ्लेम पे अगर आप करेंगे तो लाइट गोल्डन होने तक। ये चालीस परसेंट जैसा पक भी जाती हैं और बहुत ही बढ़िया ये कलर इनके ऊपर एक कोटिंग हो जाती है। और जो हाई फ्लेम पे आप फ्राई करेंगे तो इससे आपका तेल भी नहीं सूखेगा। कुछ इस स्टेज तक आपको इसको अपने आलू को भूनना है।
जब तक ये हल्का हल्का ये देखिए लाइट गोल्डन हो जाएंगे, हल्का हल्का लाल होने लग जाएंगी, तब तक इनको भूनना है। इसके बाद हमारा जो ड्रमस्टिक है इसके ऊपर हमको ड्रमस्टिक को हमने धो लिया था दो पानी, इसको भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और हाई फ्लेम पे दो मिनट जैसा सिर्फ इसको हम भूनेंगे। ओपन पैन में हाई फ्लेम पे, बिल्कुल हाई फ्लेम पे इसको दो मिनट जैसा भूनेंगे, क्योंकि ये बहुत मुलायम है जो सहजन है हमारा, तो इसको हमको बहुत देर तक नहीं फ्राई करना है, बस दो मिनट जैसा फ्राई करेंगे हम। इसके बाद इसको हम निकाल लेंगे। हाई फ्लेम पे करेंगे तो बिल्कुल भी तेल नहीं पीती है सब्ज़ी, उसी सब तेल नहीं पीती है सब्ज़ी, और सेम तेल में आप अपने मसाले भी पका सकते हैं। सो हमने जो आलू और सहजन था उसको निकाल लिया और सेम जो ऑयल में हमारा बचा हुआ था कढ़ाई में उसी में हमने डाल दिया एक छोटा चम्मच हींग और एक छोटा चम्मच ही जीरा डाल दिया है। और उसी के साथ हमने एक इंच ये दालचीनी का टुकड़ा और दो बड़ी इलायची ऐड कर दिया इसी के अंदर, और दो से तीन तेज़पत्ता इसमें हम डालेंगे। और हल्का से इसको जब तक ये कैरामलाइज नहीं हो जाता, हल्का हल्का जो हमारा ज़ीरा है वो हल्का सा लाइट गोल्डन हो जाना चाहिए, तब तक इसको हमको भून लेना है। हमारे जो ये जीरा तेज़पत्ता ये सब है। इसके बाद इसमें जो हमने प्योरी बना के रखा था उसको ऐड कर देंगे। अभी आपको जो सरसों हमने पीस करके रखा था उसको नहीं ऐड करना है, फिर बस इसी को ऐड करना है और इसको एक मिनट जैसा हाई फ्लेम पे भूनना है, बस एक मिनट जैसा। इसके बाद हम इसमें मिक्स कर देंगे अपने रूटीन के मसाले। रूटीन के मसाले में मैंने लिया है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर है ये, और एक छोटा चम्मच हमने डाल दिया है इसमें धनिया पाउडर। बस इतना इनफ है क्योंकि हमने हरी धनिया ऐड की है। अगर आपने हरी धनिया नहीं ऐड की है तो इसकी जगह आप दो छोटा चम्मच, मतलब एक बड़ा चम्मच आप धनिया पाउडर ऐड कर सकते हैं। और इसके साथ ही मैंने आधा छोटा चम्मच ऐड किया है इसमें काश्मीरी लाल मिर्च, सिर्फ कलर के लिए, इससे तीखा नहीं होता है। और अगर आप हरी प्याज नहीं ऐड कर रहे हैं गाइस तो उसकी जगह पे आप दो बड़ा बड़ा साइज़ का प्याज ले लीजिएगा। और इसके साथ ही मैंने ऐड कर दिया है एक टेबल स्पून से थोड़ा सा कम, देखिए बहुत ज़रा सा मैंने आधा टेबल स्पून जैसा इसमें चिकन मसाला डाला है एवरेस्ट का। ये बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है। अगर आपके पास हो तो उसको ऐड कर दीजिएगा, अगर नहीं हो तो आप इसको स्किप करके आप इसकी जगह पे गरम मसाला जो भी आप यूज़ करते हैं उसको डाल दीजिएगा। और इसको डाल करके हमको चार से पाँच minute medium to high flame पे मसाले को भूनना है। जब तक कि ये तेल नहीं छोड़ेगा तब तक भूनना है। जब हल्का हल्का तेल छोड़ने लग जाएगा हमारा मसाला तो जो हमने ये सरसों पीस करके रखा है इसको ऐड कर देंगे। और अब इसको भी हमको दो से ढाई minute medium to high flame पे ही इसको भी डाल करके भूनना है। अब इसको तब तक भूनना है जब तक कि आपका मसाला जो है वो अच्छे से तेल जो है कढ़ाई के तले से छूटने ना लग जाए ना, तब तक आपको अच्छे से भूनना है, ताकि जो सरसों है इसका कच्चापन अच्छे से ख़त्म हो जाए। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें आ, हमारा जो आलू और ड्रमस्टिक है आ, इसको भी ऐड कर देंगे इसी के अंदर। और अभी इसको भी हमको दो मिनट तक हाई फ्लेम पे, अब फ्लेम को हाई कर लेना है और हाई फ्लेम पे इसको हम दो मिनट तक उलट पलट के अच्छे से भूनेंगे, जिससे कि जो मसाले हैं वो हमारे आलू में और हमारे ड्रमस्टिक में भी आ, मिक्स हो जाए अच्छे से। आलू हमारा जो मसाला है वो अच्छे से सोख कर ले और जो आलू में तेल है हमारे सब्जियों में वो भी मसाले को जो अच्छे से पका देगा वो। तो हमको दो मिनट तक हाई फ्लेम पे इसको उलट पलट कर अच्छे से भून लेना है। अस्सी परसेंट तक हमारी आलू जो है पक चुकी है। तो हमको अब क्या करना है, इसमें पानी ऐड कर देना है ज़रूरत के अकॉर्डिंग। मैंने इसमें पहले डाला था करीब तीन ग्लास पानी, उसके बाद मुझे थोड़ा सा कम लगा तो मैंने एक ग्लास पानी और और ऐड किया था। पहले तीन ग्लास पानी जैसा डाल करके हमने ये रूम टेम्परेचर का पानी है डाल करके इसको हमने अच्छे से मिक्स किया इसमें ग्रेवी को। उसके बाद हमको थोड़ा सा कम लगा तो हमने एक ग्लास और डाला था, इससे ज़्यादा नहीं ज़रूरत है। ये बहुत ही परफेक्ट मेज़रमेंट है अगर आप इस तरह से डालेंगे तो। और ये सब्ज़ी चावल और रोटी के साथ बहुत ही मस्त वाली जाती है, बहुत ही बढ़िया लगती है। आप इसको पराठे के साथ भी खा सकते हैं, पर ये रोटी और चावल के साथ बहुत ही बढ़िया लगती है। और सहजन जो होता है ये हमारी आँखों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है, बहुत ज़रूरी, बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो इस सीज़न में जब सहजन मिल रहा हो तो आप ज़रूर बनाकर खाइएगा इस सब्ज़ी को। और बस हम क्या करेंगे, पानी को ऐड करने के बाद इसमें हमको बस नमक डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने डाला है दो टेबलस्पून नमक और ये करीब आठ से दस लोग इस सब्ज़ी को खा सकते हैं जितना मैंने बनाया है। आ, तो आप अपने आ, जिस तरह से आप सब्ज़ी बना रहे हैं कम ज़्यादा नमक उसके अकॉर्डिंग आप ऐड कीजिएगा और चीज़ें भी उसी के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। और बस जब तक ये बबल आने लग जाएगा, कुछ तरह से बॉईल होने जाए लग जाएगा पानी हमारा, तब तक हमको इसको हाई फ्लेम पे ओपन पैन में पकाना है। इसके बाद इसको एक मिक्स दे देना है जिससे कि जो सरसों है वो तले में चिपके ना। बस इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे रखेंगे। Then इसको ओपन करके हम चलाएंगे। देखिए बहुत ही टेम्पटिंग सी, बहुत ही टेस्टी वाली सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। तेल जब तले से देखिए कुछ इस तरह से तेल छोड़ने लग जाएगी आपकी सब्जी, तो समझ लीजिए आपकी सब्जी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। हमारी सब्जी बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुकी है। अब इसमें कुछ भी नहीं करना है, बस इसको मिक्स करना है हमको। और ग्रेवी देखिए बिल्कुल परफेक्ट है जिस तरह से हमको चाहिए। आप चावल के साथ भी खा सकते हैं, रोटी के साथ भी इसको खा सकते हैं। और आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से बनाइएगा, मेरे रिक्वेस्ट पे बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही हेल्दी भी होती है बॉडी के लिए। अगर आपको तेल थोड़ा कम चाहिए तो आप थोड़ा तेल कम भी डाल करके इसको बना सकते हैं। और टेस्ट में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, बाकी कुछ भी नहीं होता है। आप इस तरह से सब्ज़ी को बनाकर खाइएगा और कैसी लगी मुझे अपने कमेंट में मुझे अपने राय ज़रूर दीजिएगा। और सब्ज़ी को मैंने सर्व कर लीजिए लिया है, देखिए सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है। चलिए मिलते हैं आप लोगों से किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक आप लोग ये रेसिपी बनाकर ज़रूर खाइएगा और कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Bye bye.